ओम शांति। आज आपको जो टॉपिक पे बात करेंगे हम, वो है अन्न का मन पर क्या प्रभाव पड़ता है। आपने भी सुना होगा कि जैसा अन्न वैसा मन, जैसा अन्न हम खाते हैं वैसे ही उसका मन पर प्रभाव पड़ता है। उसको उदाहरण के लिए हम लेते हैं, जैसे आप देखते हैं कि हम मंदिर में जाते हैं तो जैसे सपोज़ हलवा बनता है और वो काले चने बनते हैं ना, वो भोग बनता है मंदिर में। तो जब हम वो भोग या हलवा जैसे हमने बनाया, वो हमने मंदिर में बना हुआ हलवा हम खाया है ना, तो कितना टेस्टी लगता है मंदिर का हलवा। हलवा कैसे बनता है? वही सूजी, उसमें क्या डालते हैं? सूजी, पानी, चीनी, ड्राई फ्रूट्स और घी, है ना, यही मटेरियल होता है। तो जब मंदिर में हम उस हलवे को खाते हैं तो उसका टेस्ट कितना अच्छा होता है और भी खाने का मन करता है। उसी हलवे को, वही हलवा जब हम अपने घर में बनाते हैं, घर में या तो मदर बनाती है या पत्नी बनाती है, तो जब वो बनाती हैं तो उनका भाव वो भी होता है कि मैं अपने घर के लिए, अपने परिवार के लिए, बच्चों के लिए बना रही हूँ, तो वो भाव भी श्रेष्ठ भाव होता है। तो वो हलवा भी हमें स्वादिष्ट लगता है, अच्छा लगता है। और सेम मटेरियल के साथ जो हलवा हम होटल में खाते हैं, होटल में भी वही मटेरियल यूज़ होता है, है ना। उस हलवे को, सेम हलवे के जब हम होटल में खाते हैं तो उसका टेस्ट, अब तीनों सूजी का हलवा है, तीन तरह का है, एक होटल में खाना, एक घर में खाना और एक मंदिर में प्रसाद खाना। अब आप खुद अपने से ही सोचिए कि सबसे ज़्यादा टेस्टी कौन सा हलवा लगता है।
मैं अपना भी बता रही हूँ, सबसे ज़्यादा जो टेस्टी लगता है वो मंदिर का हलवा लगता है, प्रसाद, जिसको हम प्रसाद कहते हैं, है ना। फिर दूसरे नंबर पर घर का बना हुआ हलवा अच्छा लगता है। होटल का हलवा जब हम खाते हैं तो उस समय टेस्टी तो लगता है, लेकिन आप नोटिस करिए उसके थोड़ी देर के बाद हमारे मन का टेस्ट कुछ अलग सा हो जाता है। तो हलवा सूजी का बनाया, same material, same contents, quantity हमने तीनों जगह पर डाले और बनाए, लेकिन सब तीनों का टेस्ट अलग-अलग है। ऐसा क्यों? आप अपने से सोचिए कि ऐसा क्यों? कहीं बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट और जबकि हर जगह टेस्ट एक होना चाहिए। अब हम यहाँ पे बताते हैं कि क्यों टेस्ट अलग-अलग है और मंदिर में खाया हुआ प्रसाद, जिसको हम प्रसाद कहते हैं, वही हलवा प्रसाद के रूप में जब हम ग्रहण करते हैं तो हमें बहुत सबसे टेस्टी लगता है। उसका कारण क्या है? जब हम भोजन बनाते हैं, मंदिर में कैसे बनाते हैं? पहली बात, जब मंदिर में भोग बनाया जाता है तो साफ सुथरा किचन होता है, खुद भी नहा धोकर सुबह सुबह एकांत में भोग बनाते हैं। तब हमारे अंदर कौन से थॉट्स चल रहे होते हैं? पंडित जी बनाते हैं या कोई भी बनाते हैं तो उनके अंदर क्या थॉट चल रहा होता है, क्या संकल्प चल रहे होते हैं? मुझे भगवान को भोग लगाना है। तो हर चीज कितनी स्वच्छ होगी, मन भी स्वच्छ, सोच भी स्वच्छ और सारी चीज स्वच्छ साफ, क्योंकि भगवान को भोग लगाना है, ये मन में थॉट है। तो यहाँ संकल्प माने थॉट माने एनर्जी, थॉट एक एनर्जी है। तो कितनी अच्छी पॉजिटिव एनर्जी है कि भगवान को भोग लगाने के लिए मैं प्रसाद बना रहा हूँ या बना रही हूँ। तो ये जो एनर्जी है, इसकी जो वाइब्रेशन है, उस अन्न के अंदर जाती है बनाते समय। तो भोजन बनाते समय हम कैसी सोच है, कैसा हम सोच रहे हैं, उसका प्रभाव बहुत पड़ता है।
तो मंदिर का सबसे टेस्टी क्यों लगा? क्योंकि हमने, जिन्होंने भी उसको बनाया वो स्वच्छ मन से बनाया, भगवान को भोग लगाने के लिए बनाया, तो purest vibration, positive purest vibration उसके अंदर गई, तो उसका टेस्ट ऐसा हो गया। अब घर में बनाते हैं तो घर का भी अपनी मदर के हाथ का या ग्रैंड मदर के हाथ का, जो भी या दादियाँ बनाती हैं हमारे घर में, हमारी दादी होती है वो बनाती हैं, तो उनकी भावना क्या होती है? मेरे बच्चे खाएंगे, मेरे पति खाएंगे, मेरे परिवार के सदस्य खाएंगे, तो उनको बनाते समय वो भाव होता है, तो वो भोजन भी बहुत स्वादिष्ट लगता है। तो भावना क्या थी? मेरे परिवार के सदस्य ये भोजन खाएंगे, इस सोच के साथ वो भोजन बनता है। अब होटल में भोजन कैसा बनता है? होटल में बनाने वाले प्रोफेशनल्स होते हैं, उनका टारगेट क्या होता है? आज इतने लोग आने हैं और उन सब के लिए कम ना पड़ जाए, आने का समय हो गया है, जल्दी जल्दी बनाना है, तो फटाफट फटाफट फटाफट। मटेरियल वही है, क्वांटिटी भी वही है, लेकिन सोच क्या चल रही है? इतने लोगों को भोजन कराना है, इतने लोग आएंगे, इतने समय तक तैयार हो जाना चाहिए। तो तीनों की सोच अलग-अलग थी, मटेरियल सेम था, बनाने का तरीका भी सेम था, लेकिन सोच तीनों के केस में अलग-अलग थी। तो सबसे अच्छी सोच कहाँ से थी? भगवान के लिए प्रसाद बना रही हूँ, भोग बना रही हूँ, तो वहाँ का टेस्ट, वो वाइब्रेशंस उस भोजन में गई और वो प्रसाद बन गया और वो सबसे टेस्टी बना। कहने का मतलब है, हम भोजन को जिस भावना से बनाते हैं उसका प्रभाव हमारे मन पर पड़ता है। अब प्रसाद खाने के बाद आप अपने मन को देखो कितना अच्छा हो जाता है और कितने अच्छे थॉट्स क्रिएट होते हैं। तो इसलिए अन्न का प्रभाव मन पर बहुत पड़ता है। उसका एक उदाहरण भी आपको सुनाते हैं। एक बहुत धनी पुरुष थे, बिजनेसमैन थे, पैसे की कोई कमी नहीं थी। उनके घर में एक सर्वेंट काम करने आती थी, मेड काम करती थी, वही उनके घर में भोजन बनाती थी। तो जो मेड काम करती थी उसके पास अपना घर नहीं था। तो पूरे दिन उसके मन में ये विचार चलते थे कि मेरा भी रहने के लिए अपना एक घर होना चाहिए। वही भोजन बनाती थी, तो भोजन बनाने के समय भी उनके मन में ये चिंतन चलता था। डेफिनेटली है, किसी के पास कोई कमी होती तो वो दिन मन में चलता है। तो भोजन बनाते समय भी यही बात उनके मन में चलती थी कि मेरा अपना घर हो। अब वही भोजन वो बिजनेसमैन उनके हाथ का बना हुआ भोजन खाते थे, मेड के हाथ का। रोज वही बनाती थी और रोज वो खाते थे। और वो काफ़ी रिच थे, बिजनेसमैन थे, अच्छे बिजनेसमैन थे। तो एक दिन उन्होंने स्वप्न में देखा कि मैं बहुत गरीब हो गया हूँ, मेरे पास रहने के लिए घर भी नहीं है। तो उस स्वप्न को देखकर वो उठकर बैठ गए और सोचा, ये स्वप्न मेरे को क्यों आया? क्या मेरा सब कुछ खत्म हो जाएगा? क्या मेरे पास कुछ भी नहीं रहेगा? ऐसी सोच उनके अंदर चलने लगी और उन्हें चिंता होने लगी कि ऐसा स्वप्न मैंने देखा है तो कहीं मेरे साथ ऐसा कुछ हो ना जाए। तो किसी भी तरह से वो हम brahmakumaris के कांटेक्ट में आए। तो इस डर से किसी ने बोला आप brahmakumaris के पास जाओ। तो क्योंकि जब आदमी घबराता है मन से तो सोचता है ना, जो रास्ता कोई बताए उसको कर लो। तो वो brahmakumaris के पास गए, वहाँ बहनों ने, बहनों को उन्होंने ये बात बताई कि मेरे को ऐसे ऐसे स्वप्न में दिखा। तब उनसे पूछा गया तो उन्होंने बताया कि हाँ, मेरी मेड भोजन बनाती है और उसके पास, तो हमने पूछा कि क्या उनकी, उनके पास कुछ कमी है? तो कहा हाँ, वो उसके पास अपना घर नहीं है, तो वो मेरे से कुछ पैसे के लिए भी बोल रही थी कि मुझे अपना घर बनाना है। तब brahmakumaris बहनों ने उनको समझाया कि जो आपकी मेड आपको भोजन बनाकर खिलाती है, उसके मन में भोजन बनाते समय यही चल रहा होता है कि मेरा भी अपना घर बन जाए, घर हो जाए। ये सोच उसके अंदर चल रही होती है जब वो आपका भोजन बना रही होती है। तो वही वाइब्रेशन आपके भोजन में आती है और उस भोजन को जब आप ग्रहण करते हो तो वही भोजन आपके मन पर उस भोजन का प्रभाव पड़ता है। तो आपके संकल्प भी वैसे ही चलने लगते हैं जैसा अन्न हम खा रहे हैं, क्योंकि उसमें वाइब्रेशन वही है ना कि मेरा घर मिल जाए, क्योंकि उसने बनाते बनाते वो ये भी सोचती रहती है मेरा अपना घर हो जाए, तो वो वाइब्रेशन उस भोजन में गए और उन बिजनेसमैन ने इस भोजन को रोज खाते थे, तो उसका प्रभाव, उन वाइब्रेशन का प्रभाव उनके मन पर पड़ा और उनको ये स्वप्न दिखाई दिया। तो अब आप खुद ही देखिए कि अन्न का प्रभाव मन पर कितना पड़ता है। और आप देखेंगे नवरात्रों में जब हम, तब उनको क्या राय दी कि ये खाना आप उनके हाथ से नहीं बनवाइए, या तो उनको मदद करिए, उनका मकान मिले तो ये थॉट उनके अंदर नहीं चलेगा, या फिर आप उनके हाथ से ये खाना नहीं खाइए तो आपको ये स्वप्न या ये सोच नहीं आएगी। तो देखिए मन वाइब्रेशंस का प्रभाव, हमारी सोच का प्रभाव अन्न पर कितना पड़ता है। जैसा हम अन्न खाते हैं वो मन पर हमें इम्पैक्ट करता है, डाल, असर डालता है। अब फॉर एग्जाम्पल आप देखिए नवरात्रों में या किसी भी व्रत जब आप करते हैं तो घर में प्याज लहसुन नहीं खाते, नहीं बनाते, क्योंकि प्याज लहसुन खाने से भोजन तामसिक हो जाता है। और देवताओं को जब हम भोग लगाते हैं, देवी देवताओं को, तो बिना प्याज लहसुन का भोजन बनाते हैं। तो जब आप व्रत रखते हैं तो आपका मन और चित्त कितना शांत होता है। जब वही भोजन आप खाते हो, व्रत में बिना प्याज लहसुन का भोजन खाते हो और भगवान को भोग लगाकर भोजन खाते हो, तो आप खुद कंपेयर कर सकते हो कि उन नवरात्रों के दिनों में आपका मन, आपका चित्त कितना शांत होता है और बाकी दिनों में जो हम सब कुछ खाते हैं तो हमारा मन कितना अशांत भी होता है, शांत भी होता है। तो आप डिफरेंस देख सकते हो। तो ये है हमारे अन्न का मन पर डायरेक्ट प्रभाव पड़ता है। तो अपने अन्न को एक तो शुद्ध धन होना चाहिए, शुद्ध धन से हम अन्न लेकर आए, अपने घर में अनाज लेकर आए शुद्ध धन से। उल्टे सीधे तरह से कमाया हुआ धन अगर हम उससे भोजन खाएंगे उसका प्रभाव भी हमारे ऊपर पड़ता है। तो कैसे अन्न का मन पर प्रभाव पड़ता है ये हमने आपको बताया। ओम शांति।